सोशल मीडिया पर इस महिला का ये वीडियो काफी शेर किया जा रहा है सबसे पहले तो आप ये वीडियो देख लीजिए प्रोबलम धुटी खोड़ो माझें ना सबसे रहा है ना सबसे रहा है थो ना अब मत सबसे थिद जा तो। इसके साथ दावा की आज रहा है कि गंतंत्र दिवस के मौके पर महराश्र में एक मुसलिम महिलाने लोगों को राश्री अजंडा फैराने से रोका और भारत माता की तस्वीर छीन ली इसी दावे के साथ ये वीडियो फेस्बुक और ट्विटर पर वाइरल है और न्यूस के एप पर भी इस वीडियो की असलियत जानने के लिए कई रिक्वेस्ट आई है तो क्या वाकई में एक मुसलिम महिलाने गंतंत्र दिवस पर राश्री अजंडा नहीं फैराने दिया इस वीडियो की जाच करने पर हमने सोशल मीडिया के दावो को गलत पाया नवभारत टाइमस ने बताया कि ये घटना 26 जनवरी को महराश्र के थाने में हुई थी इस मामले में स्थानिय लोगों ने महिला के खिलाफ कपूर बावडी थाने में शिकायत भी दर्ज कराई थी इस घटना के बारे में पत्रकार रौनक कोटेचा ने एक वीडियो रिपोर्ट में बताया है कि महिला कथे तौर पर मांसिक रूप से बिमार है उन्होंने रिपोर्ट में ये भी बताया कि पूलीस ने महिला के खिलाफ गैर संगे अपरादों के तहट मामला दर्ज किया है थाने पूलीस ने भी ट्वीट करते हुए बताया कि महिला के खिलाफ एक एंसी दर्ज किया गया है सोचल मीडिया पर शेर किये गए इस वीडियो पर जवाब देते हुए एक व्यक्ति ने दावा किया कि वो इस महिला की ही हाउसिंग सोसाइटी में रहता है उसने लिखा कि महिला का साइकोलोजिकल ट्रीटमेंट चल रहा था औल्ट निउस ने जब इस व्यक्ति से संपर्क किया तो उन्होंने अपना पोस्ट डिलीट कर दिया कपूर बावडी पुली स्टेशन के एक वरिष्ट निरिक्षक ने बताया कि ये महिला मुस्लिम नहीं बलकि पंजाबी हिंदू है उन्होंने आगे कहा कि वो महिला की मानसिक सिति के बारे में नहीं बता सकते क्योंकि वो डॉक्टर नहीं है लेकिन महिला का व्यवहार किसी मानसिक रूप से विमार व्यक्ति की तरह ही था यानि इस वीडियो के साथ सोशल मीडिया पर एक जूठा और सांप्रदाइक दावा शेर किया गया कि मुस्लिम महिला ने गरतंत्र दिवस के मौके पर राश्री अजंडा फैराने नहीं दिया जाच में पाया गया कि ये महिला मुस्लिम नहीं बलके पंजाबी हिंदू है